जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है गुरुजी के चैनल mcx live research में। और आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं जो मैंने प्रॉमिस किया था कि नेचुरल गैस में एक ट्रैप बना था, कैंडल का ट्रैप, वो आप लोगों को समझाने वाला हूं, लाइव ग्राफ पर समझा दूंगा। और बात करूंगा मीटअप की, और बात करूंगा फीस की, और फिर बात करूंगा Bank nifty की। Bank nifty की बहुत ही बेहतरीन स्ट्रेटेजी है, उसके बारे में भी कुछ बताने वाला हूँ। एक बार आप लोगों को सबसे पहले मैं ग्राफ पर समझा देता हूँ ट्रैप, ठीक है। और एक बात और, Telegram channel ज़रूर ज्वाइन कर लो। आप यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करो या ना करो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आप लोगों ने Telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो आपको बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। कारण क्या है, कभी-कभी जब मेरा मूड होता है मैं आप लोगों को बहुत अच्छी चीज़ बता देता हूँ। जैसे कल मैंने बताया था कि एनजी में 50 से 60 पॉइंट मिलेंगे। जिन लोगों को फॉर्मूला पता है और जो लोग Telegram channel देख रहे हैं उन लोगों ने वो 50 से 60 रुपये कमाए, मतलब कितना, लगभग 60 से 70 हज़ार रुपये एक लॉट पर, ठीक है। ये फ़ायदा आपको तभी मिलेगा जब आप Telegram channel को ज्वाइन करोगे। और कुछ भी आगे अपडेट होता है, बैचेस कब है, मीटअप कब है, वो सारी जानकारी आप लोगों को वेबसाइट पर नहीं मिलेगी। कहाँ मिलेगी? Telegram channel पे, उसको ज्वाइन कर लेना। अब आप लोगों को मैं ट्रैप समझाता हूँ ग्राफ पर, वो ट्रैप क्या था जिसको सबने मिस कर दिया। 9% लोगों ने लोगों ने समझा उसको, और वो आप लोगों को अभी ग्राफ पर समझा देता हूँ। तो शुरू करें दोस्तों, वो ट्रैप क्या था जिसमें बहुत सारे लोग फंसे थे। नेचुरल गैस ने 60-70 पॉइंट नीचे की तरफ दे दिए, सेलिंग थी, लोग बाइंग करके बैठे हुए थे। ट्रैप समझाता हूँ, पुराने विद्यार्थियों को समझ आ जाएगा और नए विद्यार्थी जिनको जो जिनको फॉर्मूला नहीं पता फिर भी समझने की कोशिश करना। मैं समझाता हूँ अपनी तरफ से। मार्जिन कैंडल विद्यार्थियों को मालूम है मेरे, मार्जिन कैंडल के साथ में एक पैटर्न बना हुआ दिखाई दे रहा है आप लोगों को। आप लोगों को नहीं, पैटर्न बना नहीं है, परफेक्ट नहीं है। अब हुआ क्या, ये ग्रीन कलर की कैंडल आप लोग देख रहे हैं, मार्जिन तो आप लोगों को ये समझ आ गया, इतना मार्जिन हमारे पास। यहाँ एक ग्रीन कलर की कैंडल है, 15 मिनट का एक ग्राफ है, नेचुरल गैस का ग्राफ है। क्या होता है, जब बाजार हर बार ग्रीन कैंडल बना रहा है और ग्रीन कैंडल बनाने के बाद में, ग्रीन कैंडल का मतलब क्या, तेजी है, यहाँ तेजी, यहाँ तेजी, यहाँ तेजी, यहाँ तेजी। फिर सडनली क्या होता है कि नेक्स्ट कैंडल जो है वो रेड कलर की बनती है, उसका जो ओपनिंग है ग्रीन कलर की कैंडल की क्लोजिंग के नीचे हो जाता है। एक बात को समझना आप लोग कि जब बाज़ार में तेज़ी है तो रेट गैप अप हो सकता है, बाज़ार की ओपनिंग गैप अप हो सकती है, गैप डाउन नहीं होगी।
समझ गए? गैप डाउन होगी तो समझ जाना कि यहाँ पर कोई ट्रैप है। अब उस ट्रैप को कैसे समझे? ये ट्रैप अक्सर होते हैं एक्सपायरी के आसपास। तो आपको करना क्या है, एक्सपायरी से सात आठ दिन पहले आपको नेक्स्ट वाली एक्सपायरी, अभी सितंबर चल रहा है तो अक्टूबर वाली एक्सपायरी वाला ग्राफ खोलो, उसमें चेक करो कि ये बाज़ार में जब तेज़ी आ रही थी तो अगली कैंडल रेड बन गई। रेड बन जाए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उसकी ओपनिंग ग्रीन वाली कैंडल की जो क्लोजिंग है ये वाली, देखो समझा देता हूँ। क्लोजिंग क्या है, छः सौ छियालीस रुपये, और इसकी ओपनिंग कहाँ पर है, छः सौ पैंतालीस रुपये अस्सी पैसे, मतलब बीस पैसे का गैप दे दिया, नीचे चला गया, फिर ऊपर गया, उस गैप को भरा है, फिर बाद में ये रेड कैंडल बन गई और उसके बाद बाज़ार चला गया नीचे। बिना बताए ये बाज़ार नीचे नहीं जाएगा, जब तक अपना फॉर्मूला नहीं लगेगा तब तक नीचे नहीं जाएगा। फॉर्मूला लग गया, नीचे चला गया, लेकिन यहाँ दिखाई नहीं दे रहा। अब आपको करना क्या है, अगला ग्राफ खोल दो, कौन सा, अगली एक्सपायरी खोल दो, किसकी, अक्टूबर वाली। ये बात है 21 सितंबर, ध्यान रखना, कौन सी, 21 सितंबर, मेरे जन्मदिन से एक दिन पहले की बात है, मेरे आने से एक दिन पहले ऐसा हुआ, ठीक है। अब मैं खोल रहा हूँ दूसरा ग्राफ, कौन सा, अक्टूबर एक्सपायरी का। ये है अक्टूबर एक्सपायरी का। यहाँ पर मैं देख रहा हूँ इस कैंडल की जो क्लोजिंग है, यहाँ तेज़ी है, यहाँ तेज़ी, यहाँ तेज़ी। इस कैंडल की क्लोजिंग क्या है, छः सौ इक्यावन रुपये चालीस पैसे, ग्रीन कलर की कैंडल की क्लोजिंग। उसके बाद रेड कलर की जो कैंडल है इसकी ओपनिंग का है, छः सौ इकतालीस, छः सौ इक्यावन रुपये पचास पैसे, दस पैसे ऊपर हो गया ना, बाज़ार तेज़ी में है, ऊपर हो गया ना ओपनिंग, चलेगा। लेकिन तेज़ी में और बाज़ार नीचे खुल जाए, ओपनिंग नीचे हो जाए, तो इसका मतलब ट्रैप होता है। और यहाँ पर अपना फॉर्मूला सेट बैठता, वहाँ से बाज़ार आ गया नीचे। नीचे आने के बाद मैंने क्या बोला था, मैंने आप लोगों से पूछा था कि कहाँ जाएगा बाज़ार। यहाँ पर सब लोग फंस गए जब ये बाज़ार ने इधर सस्टेन किया, और इधर ही मैंने कहा पचास पॉइंट देगा, यहाँ से पचास पॉइंट दे दिए थे बाज़ार ने, यहाँ से पचास पॉइंट नीचे इधर दे दिए थे, सत्तर पॉइंट दिए, और यहाँ से ये ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ तो नहीं गया अभी, अभी सस्टेन कर रहा है, लेकिन सोमवार से हो सकता है ये ऊपर चला जाए। और ऐसे ही कुछ अपडेट जानने के लिए आप Telegram channel ज़रूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अब बात करते हैं मीटअप की। मीटअप क्यों रख रहा हूँ, क्यों ज़रूरी है मीटअप में आना? ज़रूरी नहीं है यार, मन हो तो आना, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। देखो मीटअप में मैं करता हूँ काउंसलिंग, और आप लोगों की ज़रूरत को समझता हूँ कि आप लोगों को क्या चाहिए। बहुत उम्मीद के साथ आप लोग आते हैं, दिल्ली आ जाते हैं, और उसी चीज़ को समझ के मैं आप लोगों को, मेरे पास दो तीन प्लान है, वो दो तीन प्लान मैं आप लोगों को समझाना चाहता हूँ कि जो बिना ट्रेड करे आप कैसा पैसा कमाएं। सबकी पोजीशन तो नहीं है ना ऐसी, सब अमीर आदमी तो नहीं है, हो सकता है कुछ मेरी तरह गरीब हो। तो मेरे जैसे गरीब लोगों को क्या करना चाहिए वो आपको मैं प्लान बताता हूँ। दूसरा ये कि हो सकता है आपके पास बहुत पैसा हो मेरे की तरह, तो फिर मैं आप लोगों को दूसरा प्लान बताऊंगा कि आप वो पैसा कहाँ लगाएं, कैसे लगाएं, किस तरीके से काम करें। तीसरा ये हो सकता है कि लोग चाहते हो कि मैं गुरुजी खुद से काम करना चाहता हूँ अपने दम पर मेरे की तरह, तो मैं फिर वो बता दूंगा, तीसरा प्लान वो बताऊंगा। फोर्थ क्या है? फोर्थ ये है कि मैं लोगों की समस्याएं देख के जैसी उनकी ज़रूरत है उस हिसाब से मैं डिस्काउंट भी दे देता हूँ कुछ लोगों को। डिस्काउंट अभी समझ लो मैं सबको ही दे रहा हूँ जो मीटअप में आ रहा है। कितना? फिफ्टी थाउजेंड का। जो कोर्स की फ़ीस थी दो लाख चार हज़ार रुपये, उसको कर दिया एक लाख चौवन हज़ार रुपये। किसके लिए? जो मीटअप में आ रहा है उसके लिए। लेकिन एक आप लोगों को प्रॉमिस करना पड़ेगा, प्रॉमिस ये करना पड़ेगा कि जो मैं सिखाऊंगा उसकी आपको प्रैक्टिस करनी है, और जो फिफ्टी थाउजेंड का आप लोगों को मैं डिस्काउंट दूंगा अभी के लिए, वो मेरा पैसा वापस कर देना। कैसे वापस करोगे वही बताता हूँ। अभी मैंने एक पोलिंग करी है जिसमें 66% लोगों ने कहा है कि हम Bank nifty में काम करते हैं, और लगभग कितने परसेंट लोगों ने कहा है एमसीएक्स में काम करते हैं, 34 हो गया ना। मैथ्स मेरी कमज़ोर है, मैथ्स में मेरी कंपार्टमेंट थी। कारण पता क्या है उसका? उसका कारण ये है कि जब स्कूल में था मैं और थोड़ा सा आवारागर्दी करते थे और अपने मैथ्स के टीचर को गलत हमने कुछ काम करा दिया उनका, उसकी सज़ा ऐसे ही मिली। गुरु का अपमान करोगे तो ऐसा ही होगा भाई, कभी ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो सकते। तो मैं कभी मैथ्स में कामयाब नहीं हुआ। अब ये देखिए 34, यहाँ साइड में लगा देता हूँ, thirty four, thirty four percent लोग एमसीएक्स में काम कर रहे हैं, sixty six percent bank Nifty option में काम कर रहे हैं। तो मैं आप लोगों को एक काम करता हूँ, बहुत बढ़िया एक फॉर्मूले के साथ साथ Bank nifty की स्ट्रेटेजी देता हूँ। इतनी शानदार स्ट्रेटेजी है, दो है मेरे पास। एक क्या है, एक ऐसा है जिसमें आपको देखो ये प्रॉमिस आपको पहले करना होगा कि पैसा लगाएंगे कम, कितना, सात हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार रुपये, बस इससे ज़्यादा नहीं, बल्कि सात आठ हज़ार रुपये। क्यों सात आठ हज़ार रुपये कैसे, वो भी समझाता हूँ। मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ओटीएम को आईटीएम कैसे करना है। मतलब जिसका प्रीमियम दो सौ रुपये है, सेम डे में या नेक्स्ट डे में वो दो सौ रुपये या डेढ़ सौ रुपये का प्रीमियम या एक सौ सत्तर रुपये का प्रीमियम हो जाएगा आपका पाँच सौ, छः सौ और सात सौ। बहुत बढ़िया स्ट्रेटजी है ये, ठीक है। वो आप लोगों को सिखाऊंगा, उस पर आप लोग काम करना। और रोज़ का अगर पाँच हज़ार रुपये भी निकलता है, कितना लगा के, सात आठ दस हज़ार रुपये लगा के, तो कम नहीं है। दूसरी स्ट्रेटजी है वो है एक्सपायरी वाली। एक्सपायरी से एक दिन पहले काम करना है। उसमें चाहे पुट ले लो चाहे कॉल ले लो, फ़ायदा होना ही होना है। वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे करना है। ये दो स्ट्रेटजी अपने पास है और इसी पर प्रैक्टिस कर कर के कर कर के छोटा छोटा काम कर कर के एक महीने के बाद चाहे आप एक लाख रुपए लगाओ, दो लाख लगाओ, चार लाख लगाओ, आपकी इच्छा है, लेकिन मेरा पैसा वापस दे देना, ठीक है। बात समझ गए? Bank nifty की स्ट्रेटजी मैं आप लोगों को देने वाला हूँ और इसका मैं लाइव भी अभी दिखाऊंगा। ये हो गया। अब बात करते हैं जो पिछला बैच गया, जो पिछला मीटअप गया, उसमें बहुत सारे लोग थे जो कह रहे हैं कि मुझे सीखना है। अब सीखना है तो उसके लिए मैं कल एक फॉर्मल मैसेज आप लोगों को भेज दूंगा, अपना सीट बुक कर लेना, क्योंकि हम मैं अब छोटे छोटे बैच बनाऊंगा और एक ऐप भी बना रहा हूं, आप लोगों को सहूलियत हो जाएगी। फ़ोन में उठा नहीं पाता हूँ, आप लोग सोचते होंगे कि यार फ़ोन भी नहीं उठाते हैं, और आप लोगों को बहुत मतलब अभी तकलीफ़ नहीं होने वाली। और ऐप के थ्रू आप बहुत इजी हो जाएगा आपके लिए, सारी जानकारियाँ मिलने लग जाएगी आपको। एक बात और है, अब जो कोर्स है वो चार दिन का है। मेरी कोशिश क्या रहेगी कि दो दिन के अंदर आपको पूरा फार्मूला पढ़ा दूं, बाकी दो दिन प्रैक्टिस के कराऊँ कराऊँगा आपको। बाकी जो दो दिन होंगे वो प्रैक्टिस के होंगे। लेकिन एक कंडीशन है, कंडीशन ये है कि भाई जी आप लोगों को बेसिक Candlestick पता होनी चाहिए। बेसिक Candlestick क्या होती है? जैसे हैमर है, मॉर्निंग स्टार है, बहुत सारे ऐसे इवनिंग स्टार है और ऐसी बहुत सारी कैंडल्स है। तो आपको पता होना चाहिए ओपन, हाई, लो, क्लोज क्या होता है। ये एक बेसिक है। अगर ये नहीं मालूम तो मेरे पास मत आना, मैं नहीं पढ़ा पाऊँगा, क्योंकि एक दिन तो बेसिक पढ़ाने में जाएगा, फिर बाकी तीन दिन फिर नहीं समझ आएगा यार, पहले बेसिक पढ़ के आओ, ठीक है, ऐसे मत आ जाना। और बेसिक आप लोगों को मालूम होगा तो मेरे लिए बहुत इजी हो जाएगा, आप लोगों को फार्मूला बहुत आसानी से मैं सिखा दूंगा, दो दिन प्रैक्टिस के हो जाएंगे। और एक रिक्वेस्ट और है, जब आप आओगे सीखने के लिए Live trade मत करना भाई, अभी दो दिन तक सीखना, जो मैं बात बोलता हूँ उस पर ध्यान देना। <clears throat> लाइव मार्केट में फार्मूला काम कैसे करता है वो लगाना सिखा दूंगा मैं, और फिर आप वहाँ देखोगे यार ये क्या हुआ, ओटीएम एकदम आईटीएम हो गया। मतलब जो डेढ़ सौ रुपये की, जो डेढ़ सौ का प्रीमियम प्रीमियम था वो पाँच सौ हो गया, छः सौ हो गया, हमारा पैसा तो तीन गुना हो जाता। आप लालच करोगे यार मैं ट्रेड मार दूँ, मेरी तो फीस कवर हो जाएगी। ऐसा लालच मत करना भाई, पहले समझो चीज़ों को। लाइव मार्केट में जो जो चीज़ें होंगी उसमें जो दिक्कतें आएंगी उसको मैं समझाता चलूँगा। पूरी ज़िंदगी पड़ी है कमाने के लिए, लालच मत करो, फॉर्मूला काम करता है और करता ही रहेगा, ठीक है। और मिलते हैं जल्दी मीटअप में। अभी नवरात्रे हैं, नवरात्रों तक सेवा बंद रहेगी, नवरात्रों के बाद फिर उठेंगे तूफान बन के और फिर से सेमिनार शुरू करेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम, जय महाराष्ट्र, जय भारत।